नमस्ते दोस्तों, मैं कविता Radha ki Rasoi भिवानी में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे ब्रेड उपमा। तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। प्लेट में हमने ली हैं तीन बासी ब्रेड, इन्हें छोटे टुकड़ों में काटेंगे। यदि आपकी ब्रेड ताज़ी है तो इसे पाँच से दस मिनट फ़ैन के नीचे रखकर थोड़ा सा सुखा लें या कढ़ाई में डालकर ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि इस रेसिपी के लिए हमें थोड़ी ड्राई ब्रेड चाहिए। ब्रेड को मैरिनेट करने के लिए कटोरी में तीन टेबल स्पून दही लिया है, इसे अच्छे से फेंटेंगे। अब इसमें वन फोर्थ टी स्पून नमक, वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा मैरिनेशन तैयार हो गया है। मिक्सिंग बोल में थोड़े ब्रेड के टुकड़े डालेंगे, उसके ऊपर थोड़ा दही डालेंगे, फिर से थोड़े ब्रेड के टुकड़े डालेंगे, उनके ऊपर थोड़ा दही डालेंगे। बाकी बची सारी ब्रेड हमने डाल दी है और बचा हुआ सारा दही हम डाल देंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। दही डालने के बाद ब्रेड को मुश्किल से दो मिनट के लिए रखेंगे। ज़्यादा देर रखने पर ब्रेड सोगी हो जाएगी। तड़के की तैयारी पहले से करके रखेंगे। कढ़ाई में दो तीन टेबल स्पून तेल डालेंगे। इसके हल्का गर्म होने पर हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून सरसों, हाफ़ टी स्पून तिल, दो पिंच हींग, चार पाँच करी लीव्स डालेंगे। इनके क्रैकल होने पर एक छोटे साइज का बारीक कटा प्याज, एक बारीक कटी हरी मिर्च, एक इंच बारीक कटा अदरक का टुकड़ा डालेंगे। प्याज का थोड़ा सा कलर चेंज होने पर वन फोर्थ टी स्पून नमक, वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। सबको मिक्स करेंगे। दो टेबल स्पून टोमेटो केचप डालेंगे। गैस की फ्लेम लो रखेंगे। सबको मिक्स करने के बाद दही वाली ब्रेड कढ़ाई में डालेंगे। दो मिनट तक लो फ्लेम पर हल्के हाथों से चलाते हुए इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे, इसे भी मिक्स करेंगे। हमारा ब्रेड उपमा सर्व करने के लिए तैयार है। आज की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.